अमैठी में एक गाय लोगों के लिए पहल बनी हुई है दरसल आम तोर पर गाय जब तक गर्भ से होती है तब तक दूद भी नहीं देती है लेकिन अमैठी में काम धेनु रूपी गाय लगतार बिना गर्भ धारन किये लगतार लोगों को अपने अम्रित समान दूद का सेवन करा रही है थाना शेत्र अंत्रगत ग्राम ठेंगा में रहने वाले अत्यंत साधारन ब्रहमण परिवार के घर आज से नौ साल पहले कि गाय ने रक्षाबंधन के दिन चोटी सी बच्चिया को जनम दिया था लेकिन देखते ही देखते गाय व्यसक हो गई लेकिन गाय के बै परित समान दूद का सेवन करा रही है तो एक थन इतना बड़ा हो गया है जब इतना बड़ा हो गया है तो हम सो शंकित भए कि तो मतलब आपन दाएबाएं गाभिन होगी हूई है या कैशो इभा की अवे सुरच्छी तहां है इनके खान पीयन बढ़ा हुआ है खान पीयन जब बढ़ा दें इनके थन बाहे करनो दिक्कत यह है एका डाक्टर दखावा जाए जब डाक्टर ओपी तिवारी आपके भूत पूर्व सरकारी अस्पताल से रिटायर भा है वे आएं तो बताएं कि भईया एका कौनो दिक्कत नहीं एका आप दूहाई गाभिन नहीं है तो आइसे में इसका दूद कितना दूद देती है और कितने सालों से दे रही है इसाधि चार साल लगभग के दूद देत हुई गया इह साइट पर यह लगभग दूई लीटर को पर एक मीटिंग में देती है अब चारा हरा हुई गया है लगभग इमान के ने पंद्रे दिन बाद इसका दूद कैसा है अब इसको क्या मानते है अब इस सोर के आशिरबाद आप सब के आशिरबाद माता पिता के आशिरबाद पूर जन्म के आशिरबाद सब कर्म कमा है सब भहिया हुए सब मिला यह गायद ही इसको क्या है अब काम देहन तो माने जाए लेकिन इसका लुग मत जुजबिन भहिय आपको बता दे गाए पहले दोनों समय एक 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 लीटर दूद दिया करती थी लेकिन अब साथ-साथ लीटर दूद दिया करती है लोग इसे किसी चमतकार से कम नहीं मानते गौपालक काम धिनु रूपी गाय के दूद को भगवान का आश्रवात के समान मानते हैं पंजाब केसरी के लिए अमैठी से शरत कुमार की रिपोर्ट